जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, फिट फाइन होंगे। आपको भी पता है कि UP police radio operator काफी लंबे समय पहले जो है फॉर्म को भरा गया था और अभी जो है आपको बैक टू बैक इसका टेंडर से रिगार्डिंग नोटिस देखने को मिल रहा है। एक नोटिस पब्लिश किया गया था कि निविदा डाले, इसमें कुछ कंपनी आए, एग्जाम का पैटर्न भी चेंज किया गया था, हाइब्रिड मोड को इंट्रोड्यूस किया गया था ताकि कुछ कंपनी जो है पार्टिसिपेट करे टेंडर को लेने में। आपको भी पता है जब से यूपीएसआई की वैकेंसी आई, उसका एग्जाम हुआ, उसमें धांधली हुआ, तमाम सारा आपको धोखाधड़ी से रिगार्डिंग बहुत सारे न्यूज सुनने को मिले, देखने को मिले।
और न्यूज़
उससे जो है UP में कोई भी वैकेंसी हो, चाहे UP पुलिस, UP दरोगा, चाहे radio operator, चाहे computer operators, किसी का भी कोई भी टेंडर नहीं ले रही है कंपनी। Radio operator साक्षात आपके सामने पड़ा हुआ है, एक बार इसका टेंडर निकला, कोई नहीं लिया। इकतीस तारीख तक मात्र सिर्फ एक निविदा ने जो है रिपोर्ट किया एज यूजुअल, जैसे पहले देखने को मिला। उसी प्रकार जो है आपको computer operators के बारे में भी चर्चा की जा रही है वैकेंसी निकालने के। UP पुलिस की वैकेंसी इसी वजह से नहीं आ रही है हमको लगता है, क्योंकि ये भी चार साल से पांच साल से बातें चल रही है। 2019-18 के बाद से जो है अभी तक UP पुलिस में वैकेंसी नहीं देखने को मिली। तो आखिर क्या मामला है? फिर से जो है radio operator के लिए टेंडर प्रेषित किया गया है, तीस तारीख तक लास्ट डेट देखने को मिलेगा आपको। तीस तारीख के बाद जो है अब देखते हैं फिर क्या होता है, फिर कोई टेंडर लेता है, कोई कंपनी जो है निविदा डालती है या नहीं डालती है, क्या कैसे होता है। लेकिन कहीं ना कहीं दूसरे वे में बात करें तो बिहार में देखिए बैक टू बैक आपको वैकेंसी देखने को मिल रहा है। बिहार में आपको इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे constable पद पे वैकेंसी, जो हिस्ट्री में पहली बार जो है बिहार में इतनी सारे पोस्ट पे वैकेंसी देखने को मिल रहा है। साथ साथ टीचर की वैकेंसी डेढ़ लाख के आसपास देखने को मिली। एसएससी सीजीएल हो गया, तमाम सारी इस तरह की vacancies आपको देखने को मिलेगी। सिविल कोर्ट की कुछ क्लर्कियल वैकेंसी थी, वो भी आपको देखने को मिला। तो बिहार में कहीं ना कहीं जो है वैकेंसी के मामला में काफी अच्छा काम हो रहा। लेकिन UP में बात करें तो UP में आपको कोई अच्छा रिपोर्ट देखने को नहीं मिल रहा वैकेंसी से रिगार्डिंग। तो अब इस स्थिति में आपको क्या करना चाहिए? तो देखिए बिहार UP में कोई अंतर नहीं है। बिहार के लड़के भी जो है UP में एग्जाम देने जाते हैं, UP के लड़के भी जो है बिहार में आते हैं। तो यदि आपके पास तैयारी है तो आप जो है अपना समय जाया ना करें। स्पेशली जो भी लड़के radio operator का फॉर्म भरे हैं या UP पुलिस का इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए जो है ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है भाई। आप जो है बिहार पुलिस का इक्कीस हजार जो वैकेंसी आई है constable पद के लिए, उस फॉर्म को आप फिल करो, उस फॉर्म को फिल करो और उसका जो है अच्छे से तैयारी करो। हाँ, बिहार में जो है आपका एग्जाम का पैटर्न थोड़ा सा लेवल इसका हाई है, साथ साथ जो है आपको ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा। आपका यहाँ पर रिटर्न भी टफ है, फिजिकल भी टफ है, लेकिन आप शांत तो नहीं बैठोगे ना, आपका पढ़ाई तो कंसिस्ट रहेगा। UP पुलिस की वैकेंसी तो आपको पेपर में और न्यूज़पेपर में ही देखने को मिलती है, और तो कहीं देखने को मिलती नहीं है। तो जो वैकेंसी आ रही है उसका तो आपको तैयारी बिल्कुल करना चाहिए। तो आप जो है अपना फोकस Bihar police पर लगाइए। सिलेबस में जरा भी आपको चेंजिंग देखने को नहीं मिलेगी। जो आप UP पुलिस के लिए पढ़ते हो वो आप बिहार पुलिस के लिए पढ़ो। बस आपको एक चीज एड ऑन करना होगा कि स्टैटिक जीके बिहार का पढ़ना होगा और साथ साथ आपको हल्की फुल्की इंग्लिश पढ़नी होगी। जबकि यहाँ तक कि बिहार के लड़के बिहार पुलिस की तैयारी करते हैं तो इंग्लिश नहीं पढ़ते हैं, तो आपको भी नहीं जरूरत पड़ेगी, जहाँ तक है प्रैक्टिस सेट वगैरह से आपका काम चल जाएगा। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मेन उद्देश्य यही था कि चाहे आप किसी भी स्टेट के हो, यदि आपके स्टेट में या आपका जो dream job है वो वैकेंसी नहीं आ रही है तो कम से कम आप अपने पढ़ाई को कंसिस्ट रखने के लिए, अपने मोटिवेशन को स्ट्रांग रखने के लिए फॉर्म को जरूर भरना चाहिए। आप जो है बिहार पुलिस का फॉर्म भरिए, फिर से एस एस सी जी डी की भी वैकेंसी आपको अगस्त सितंबर तक देखने को मिलेगी, उस फॉर्म को भी भरिएगा। साथ साथ अगस्त सितंबर तक UP पुलिस के भी बारे में चर्चा की जा रही है, लेकिन ये स्थिति देख कर कि कोई कंपनी जब टेंडरे नहीं लेगी तो फॉर्म निकल भी जाएगा तो क्या होगा। मान लेते हैं कि कोई टेंडर नहीं ले रही है, पब्लिश कर दिया गया फॉर्म, फॉर्म भर दिया गया, अब जो है एग्जाम कराने के लिए कोई कंपनी ढूंढी जा रही है टेंडर के लिए radio operator की तरह, तो फिर वही बात हुआ, कोई फायदा नहीं है। तो देखिए ये जो है UP के लिए वाकई में बड़ा कंसर्निंग टॉपिक है। यदि ये चीज क्लियर नहीं होता है तो UP में इसका मतलब कोई वैकेंसी देखने को नहीं मिलेगी। बैक टू बैक वैकेंसी के बारे में चर्चा हो रही है, न्यूज़पेपर में आ रहा, लेकिन वैकेंसी आई नहीं रही है। तो कहीं ना कहीं जो है अभी पोथेटिक स्थिति है UP में वैकेंसी से रिगार्डिंग। लेकिन लड़कों को जो है शांत नहीं बैठना चाहिए, अपना तैयारी को करते रहना चाहिए और जो भी आसपास स्टेट में वैकेंसी आ रही है, सेंट्रल में वैकेंसी आ रही है, उसका भी तैयारी करके उसका सिलेबस देख के और आपको जो है उस एग्जाम को जरूर अटेंड करना चाहिए। बस बिहार के लड़कों के लिए तो जो है गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, हिस्ट्री में पहली बार इतनी वैकेंसी देखने को मिली है। इक्कीस हजार लड़कों का जो है जिंदगी सुधरने वाला है, तो जी जान लगा दो, तैयारी करो और ये वैकेंसी ऐसी वैकेंसी होगी जो सबसे फास्ट आपको देखने को मिलेगी। समझ लो कि 2024 के पहले कोई भी वैकेंसी आती है तो उसका प्रोसेस आपको फास्ट ही देखने को मिलेगा। तो आप अपने तैयारी को भाई करो, अच्छे से करो, नौकरी लेनी है तो यही चांस है, नहीं तो फिर 2024 के बाद जो है घूमते फिरोगे, वैकेंसी कब आएगी, वैकेंसी कब आएगी, और कहीं नहीं आएगी। अभी railway, SSC, GD, state police, हर तरह की वैकेंसी आ रही है, तो बस तैयारी करो, पढ़ो, कहीं ना कहीं सिलेक्ट हो ही जाओगे। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन के लिए सुझाव होगा तो आप लोग पूछ लीजिएगा। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ यार, हमें एक लाख सब्सक्राइबर की जरूरत नहीं है। मैं कोई पर्यावरण मंत्री तो नहीं हूँ कि अपना बैनर बनवा के और किसी चौराहे पर टंगवा दो। बस एक मोटिवेशन के लिए आप जो है सब्सक्राइब कर लोगे तो थोड़ा सा वीडियो बनाने में और मोटिवेशन मिलती है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।